नमस्कार साथियों, एक बार पुनः सभी का स्वागत है हमारे चैनल में। आज हम आपके लिए अव्यय, अविकारी शब्द और वाच्य लेके आए हुए हैं, तो ध्यान से आप बने रहेगा। हमने बात करी थी, इससे पहले दो वीडियो बना चुके हैं, पद के भेद हम लोग देख रहे थे, जिसमें संज्ञा, सर्वनाम एक वीडियो हमने देखी थी। उसके बाद दूसरे वाली वीडियो में हमने आपको क्रिया और विशेषण बताया था, और जो पद का जो पांचवा भाग था वो आपका अव्यय यानी कि इसे अविकारी शब्द भी कहते हैं। तो इस पांचवें भाग को आज पूरा करेंगे पद का, और साथ में एक अन्य टॉपिक भी समझेंगे वाच्य को। तो आप बने रहेगा ध्यान से। विज्ञापन लगातार जारी हो रहे हैं, तो आपने क्या करना है कि इन जो पोस्ट जो आ रही हैं उसमें अपना सिलेक्शन पाना है। यही शुभकामना मैं हमेशा आपको देते रहता हूँ, और आप अपनी पढ़ाई में जुट जाइए, अभी से जुट जाइए। एक श्रृंखला के तहत आप अपनी पढ़ाई को शुरू कर दीजिएगा। तो हम भी शुरू करते हैं अपने इस वीडियो को बिना देरी के। तो देखिए ध्यान से, अव्यय यानी कि इसे अविकारी शब्द भी कहते हैं, अव्यय यानी इसे अविकारी शब्द भी कहते हैं। अब देखो अव्यय क्या होता है, अव्यय क्या होता है, बहुत सरल है अव्यय को समझना, यानी जिसमें व्यय, व्यय का मतलब विकार या परिवर्तन, विकार या परिवर्तन न हो उसे अव्यय कहते हैं। जिसमें विकार या परिवर्तन न हो उसे अव्यय कहते हैं। इससे पहले हमने समझा था, अगर आपको याद हो, हमने विकारी शब्द समझा था। विकारी शब्दों में हमने क्या समझा था कि संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, वहाँ उनमें विकार उत्पन्न हो रहे थे लिंग, कारक, वचन के आधार पर। आज हम समझ रहे हैं, आज हम क्या समझ रहे हैं, आज हम समझ रहे हैं कि जिसमें विकार परिवर्तन न हो, विकार परिवर्तन न हो उसे अव्यय या आपके अविकारी शब्द कहते हैं। तो ध्यान से देखिएगा, प्रश्न बहुत पूछे जाते हैं इस वाले पोर्शन से, तो हम भी समझते हैं। देखो आपको समझाने का प्रयास करेंगे। ऐसे शब्द, ऐसे शब्द जिनसे लिंग, वचन, पुरुष, कारक आदि के कारण, आदि के कारण क्या हो रहा है, कोई विकार नहीं हो रहा है, कोई विकार नहीं हो रहा है, उसे अव्यय कहते हैं, उसे अव्यय या अविकारी शब्द कहते हैं। तो ध्यान से देखिएगा कि अविकारी शब्दों में, अव्ययों में कोई विकार परिवर्तन नहीं होता है। अब कैसे नहीं होता है, हम आगे उदाहरणों में उनको समझने का प्रयास करेंगे, तो ध्यान से बने रहेगा। जैसे कैसे उदाहरण, आज, कब, इधर, किंतु, परंतु, इसलिए, ये आपके अव्ययी शब्द हैं, यानी अविकारी शब्द हैं, इनमें परिवर्तन नहीं होता है। लिंग, कारक, वचन के आधार पर इनमें परिवर्तन नहीं होता है। अब इनको हम उदाहरण के द्वारा आपको समझाएंगे। देखो अव्यय के चार भेद होते हैं, अव्यय के चार भेद होते हैं। वो चार भेद कौन-कौन से होते हैं, देखिए आपके क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक और विस्मय आदि बोधक। मैंने क्या कहा, पहला होता है क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक और विस्मय आदि बोधक। अब इनको एक एक करके समझते हैं। देखो सबसे पहले समझेंगे क्रिया विशेषण। अभी हम क्रिया विशेषण के भी चार भाग समझेंगे। तो क्रिया विशेषण क्या होते हैं कि क्रिया की विशेषता बतलाने वाले शब्द, क्रिया की विशेषता बतलाने, बताने वाले शब्द क्रिया विशेषण कहलाते हैं। शब्द की यानी कि क्या कहा कि क्रिया की विशेषता बतलाने वाले शब्द क्या होते हैं, क्रिया विशेषण होते हैं। क्रिया विशेषण को भी चार भागों में बांटा जाता है। क्रिया विशेषण को चार भागों में बांटा जाता है जी, ध्यान से सुनिएगा।
यह क्या है, कौन कौन से भागों में बांटा जाता है? क्रिया विशेषण के चार भेद हैं आपके, कालवाचक, स्थानवाचक, रीतिवाचक, परिमाणवाचक। कालवाचक, स्थानवाचक, रीतिवाचक और परिमाणवाचक। देखते हैं, देखो सबसे पहले कालवाचक को समझते हैं। अब यहाँ से जो है वो कॉन्सेप्ट शुरू होना शुरू हो जाते हैं जी, यहीं से कॉन्सेप्ट आपके शुरू हो जाएंगे। अब ध्यान से समझना है आपको। तो देखो कालवाचक क्या होता है। कालवाचक इनसे क्रिया के होने के काल का बोध होता है, इनसे क्रिया के होने के काल का बोध हो रहा है, काल का। तो यहाँ पर को देखो, अब यहाँ पर को मैंने उदाहरण लिखा है, मेरा भाई आज दिल्ली जाएगा, मेरा भाई आज दिल्ली जाएगा। तो यहाँ पर जो आज है, जो आज है वो आपका कालवाचक, कालवाचक क्रिया विशेषण है, कालवाचक क्रिया विशेषण यहाँ पर आज, यानी मेरा भाई आज दिल्ली जाएगा, मेरा भाई आज दिल्ली जाएगा। आपकी सुविधा के लिए एक और कीवर्ड आपको बता देता हूँ कि आप कैसे पहचानोगे कि यह कालवाचक क्रिया विशेषण का है या किसका है। तो इसके लिए आप वाक्य में देखो, अगर आपको कब का उत्तर प्राप्त हो रहा, अगर आपको कब का उत्तर प्राप्त हो रहा ना, तो देखो मेरा भाई आज दिल्ली जाएगा, यानी कि हमें कब का उत्तर प्राप्त हो गया, वो कब जा रहा है, वो आज जा रहा है, यानी कि जहाँ पर आपको कब से उत्तर लगाने पर उत्तर मिल जाएगा, कब लगाने से, तो आपका वह जो उदाहरण होगा वो कालवाचक क्रिया विशेषण का होगा। ये आप ध्यान दीजिएगा, ये कीवर्ड है जी, इसको ध्यान दीजिएगा। अब देखिए स्थानवाचक। अब स्थानवाचक के बारे में क्या है, देखो इनसे क्रिया के होने के स्थान का बोध होता है, इनसे क्रिया के होने के स्थान का बोध हो रहा है। अब देखो स्थान को हम भी ढूंढते हैं, कुछ छात्र बाहर घूम रहे हैं, कुछ छात्र बाहर घूम रहे हैं। अब देखो बाहर क्या हो गया, ये स्थानवाचक हो गया। बाहर क्या हो गया यहाँ पर, स्थानवाचक हो गया। इसका अगर आपको कीवर्ड ये है कि अगर आपको कहाँ से और किधर से उत्तर मिल जाता है, कहाँ से और किधर से, तो आपका वह किसका उदाहरण होगा, स्थानवाचक का। देखो कुछ छात्र बाहर घूम रहे हैं, कहाँ घूम रहे हैं, बाहर घूम रहे हैं, इसका मतलब है वह स्थानवाचक क्रिया विशेषण होगा, वह स्थानवाचक क्रिया विशेषण होगा। आइए फिर चलते हैं आगे। अब रीतिवाचक देखते हैं, इसमें से प्रश्न पूछा गया है, ये प्रश्न पूछा गया है तो ध्यान से देखिएगा। इनसे क्रिया के रीति के होने का बोध होता है, इनसे क्रिया के रीति के होने का बोध होता है। तो देखो कैसे पंखा धीरे धीरे चलता है, पंखा धीरे धीरे चलता है। तो यहाँ पर जो धीरे धीरे है ना, वह आपका क्या है, वो आपका रीतिवाचक क्रिया विशेषण का उदाहरण है। अब आपको रीतिवाचक को ढूंढना, उसके लिए भी की पॉइंट है, आप कैसे का उत्तर ढूंढ लीजिए, आप कैसे का उत्तर ढूंढ लीजिए, आपको पता लग जाएगा कि वो रीतिवाचक है, रीतिवाचक क्रिया विशेषण है। तो पंखा धीरे धीरे चलता है, आपको कैसे चलता है उत्तर मिल गया, धीरे धीरे चलता है, धीरे धीरे चलता है वो। तो इसमें क्या है, वो रीतिवाचक क्रिया विशेषण, यह प्रश्न पूछा गया है, लेकिन सीधा प्रश्न पूछा गया था पंखा धीरे धीरे चलता है, तो धीरे धीरे में जो आपका अव्यय है वो कौन सा है, तो उसमें था क्रिया विशेषण। इसमें जो हमने तो इसका क्रिया विशेषण का भी आपको पार्ट बता रखा है, लेकिन उसमें सीधा उत्तर था क्रिया विशेषण, क्योंकि क्रिया विशेषण का ही एक भाग हम रीतिवाचक को पढ़ रहे हैं। अगर डीप आ गया तो वह रीतिवाचक क्रिया विशेषण हो गया, और केवल सिंपल पूछा गया जाएगा तो वह क्रिया विशेषण के अंतर्गत ही होगा। ध्यान दीजिएगा जी, इस प्रकार से प्रश्न आ रखा है तो मैंने आपको वो भी बता दिया। आगे बढ़ते हैं, यानी कि परिमाणवाचक। अब हम परिमाणवाचक की बात करेंगे। इससे क्रिया के परिमाण का बोध होता है, इससे क्रिया के परिमाण का बोध होता है। देखो कैसे हो रहा है, मीरा कुछ शर्माती है, मीरा कुछ शर्माती है जी। अब मीरा कुछ शर्माती है, अब परिमाणवाचक है नहीं है, अब कैसे पता लगाओगे? इसके लिए भी कीवर्ड है, आपको कितना जो है उत्तर लेना है, कितने से उत्तर लेना है, आपको कितना जो है प्रश्न करना है। तो मीरा कुछ शर्माती है, मीरा कितना शर्माती है, मीरा कुछ शर्माती है जी, मीरा कुछ ही शर्मा रही है। तो आपको कितने का उत्तर मिल गया, वो कुछ शर्मा रही है। तो यहाँ पर कुछ क्या होगा, वो परिमाणवाचक अव्यय होगा, परिमाणवाचक अव्यय होगा। अब हम आगे बढ़ते हैं। अब हमने जो है अव्यय के चार भेदों में हमने क्रिया विशेषण को समझ लिया। क्रिया विशेषण यानी कि क्रिया विशेषण के हमने चार भेद जो कि कालवाचक, स्थानवाचक, रीतिवाचक, परिमाणवाचक हैं, इनको समझ लिया। अब अव्यय का दूसरा भाग पढ़ते हैं, और दूसरा भाग का मतलब क्या है, वह संबंध बोधक। वह क्या है आपका संबंध बोधक। तो देखो संबंध बोधक को भी समझते हैं। संबंध बोधक क्या होता है, यह कर्ता का संबंध वाक्य के शेष भाग के साथ बतलाते हैं। यह कर्ता का संबंध वाक्य के शेष भाग के साथ बतलाते हैं। आइए हम भी देखते हैं। मनुष्य पानी के बिना जीवित नहीं रह सकता। मनुष्य पानी के बिना, मनुष्य पानी के बिना, तो ये जो बिना है ना, जो बिना है वह संबंध बता रहा है मनुष्य के साथ, यानी कि मनुष्य पानी के बिना जीवित नहीं रह सकता। यह कर्ता का संबंध वाक्य के शेष भाग के साथ जोड़ते हैं। कर्ता का संबंध, कर्ता का संबंध वाक्य के शेष भाग से जोड़ते हैं, यानी मनुष्य जो है पानी के बिना जीवित नहीं रह सकता। तो यहाँ पर जो बिना है वो आपका संबंध बोधक अव्यय है, यहाँ पर संबंध बोधक अव्यय होगा, अव्यय होगा। इसको आप ऐसे भी समझ सकते हो कि आपके संज्ञा के बाद जो शब्द आएंगे वो संबंध बोधक होंगे जी। आप इसको ऐसे भी समझ सकते हैं, अगर नहीं आ रहा समझ में तो आप इसको ऐसे ही समझिएगा, यह कर्ता का संबंध वाक्य के शेष भाग के साथ जोड़ते हैं, यानी मनुष्य पानी के बिना जीवित नहीं रह सकते, यानी किसके बिना जीवित नहीं रहे, पानी के बिना। और कर्ता कौन है, मनुष्य। मनुष्य जो है वो पानी के बिना जीवित नहीं रह सकते। तो यह संबंध बोधक आपका अव्यय का उदाहरण है जी। हम आगे बढ़ते हैं, अगले अव्यय की ओर चलते हैं, और अगला है समुच्चय बोधक। समुच्चय बोधक हम अव्यय को पढ़ेंगे। समुच्चय बोधक अव्यय क्या होता है, देखिए दो शब्दों वाक्यांशों, देखो ध्यान से समझिएगा, दो शब्दों वाक्यांशों या वाक्यों को परस्पर जोड़ने वाले शब्द समुच्चय बोधक अव्यय कहे जाते हैं। ध्यान से देखिएगा, ध्यान से देखिएगा, दो शब्दों, दो शब्दों वाक्यांशों या वाक्यों को परस्पर जोड़ने वाले शब्द, परस्पर जोड़ने वाले शब्द समुच्चय बोधक अव्यय कहे जाते हैं। अब उदाहरण के द्वारा समझते हैं, बहुत आसान है, देखो बहुत आसान है। राम और श्याम दोनों भाई हैं जी, राम और श्याम दोनों भाई हैं। तो यहाँ पर को और जो और है वो समुच्चय बोधक बोधक है। समुच्चय बोधक क्या है पर और है। देखो दो शब्दों, यहाँ पर राम एक शब्द है, श्याम एक शब्द है, यानी कि दो शब्दों, तो हमारी ये परिभाषा सरल जो सही सिद्ध हुई, राम और श्याम दो शब्दों को, दो शब्दों, वाक्यांशों या वाक्यों को परस्पर जोड़ने वाले शब्द समुच्चय बोधक अव्यय कहलाए जाते हैं। वैसे ही देखो देखो सूरज निकला और पक्षी बोलने लगे, सूरज निकला और पक्षी बोलने लगे, यानी कि यहाँ पर वाक्यों की बात हो रही, सूरज निकला और, और क्या है यहाँ पर को आपका समुच्चय बोधक है जी, यानी कि दो शब्दों, वाक्यांशों या वाक्यांशों को परस्पर जोड़ने वाले जो शब्द होंगे वो आपके समुच्चय बोधक होंगे जी। बहुत आसान है समुच्चय बोधक को जानना। अब देखिए जानते हैं विस्मयादि बोधक, यानी कि अव्यय के हम चौथे वाले भाग में आ गए विस्मयादि बोधक में। तो विस्मयादि बोधक क्या होते हैं? इनसे हर्ष, शोक, घृणा, विस्मय, शाबाशी, संबोधन आदि का बोध होता है जी। बहुत आसान है विस्मयादि बोधक को जाना। इन, इन, इन शब्दों से हर्ष, शोक, घृणा, विस्मय, शाबाशी, संबोधक आदि का बोध होता है। जैसे ओहो, वाह, शाबाश, तो ये क्या है? ये विस्मयादि बोधक है। जैसे अंग्रेजी में hurrah we have won the match, hurrah we have won the match हम कहते हैं। वैसे विस्मयादि बोधक में कहेंगे ओहो, वाह, शाबाश, ये क्या है? ये विस्मयादि बोधक है जी। विस्मयादि बोधक क्या है यहाँ पर? आपका अव्यय है जी। तो ये ध्यान से देखिएगा, यानी कि ओहो, वाह, शाबाश, ये उदाहरण है विस्मयादि बोधक के। अब एक चीज़ बार बार जो पूछी जाती है वह निपात, इससे अलग है निपात। देखो निपात क्या होता है, इसके प्रश्न भी आते हैं, निपात अलग से टॉपिक है। देखो किसी कथन पर जोर देने के लिए, किसी कथन पर जोर देने के लिए इनका प्रयोग करते हैं, किसी कथन पर जोर देने के लिए निपात का प्रयोग करते हैं। देखो कैसे उदाहरण समझना, आने वाला राम ही है, आने वाला राम ही है, तो यहाँ पर ही क्या हो गया, वो आपका निपात हो गया। ऐसे एक और उदाहरण, रमेश ने ही मुझे मारा, रमेश ने ही मुझे मारा था, यानी कि जोर दे रहा है उस वाक्य में ही, तो ये निपात है। अगर आपके लिए आता है आने वाला राम ही है, मैं निपात क्या है उसमें दिए रहेंगे, तो आपका उत्तर क्या होगा, ही। ऐसे रमेश ने ही मुझे मारा, जो जो शब्द जोर दे रहा होगा, जो शब्द उस वाक्य में जोर दे रहा होगा वो निपात होगा। तो आप इसको ध्यान से देखिएगा। हमने अव्यय यानी जो हमने पदों के पांच भेद हम लोग देख रहे थे, संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया, विशेषण और अव्यय, ये हमारा पूरा हो गया पांच। यानी कि हमने अव्ययों के बारे में क्या कहा कि जो जिसमें विकार परिवर्तन नहीं होता है जी वो अव्यय कहे जा-, कहलाए जाते हैं। चार भेद होते हैं, क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक, विस्मयादि बोधक। क्रिया विशेषण के भी चार भाग बताए, कालवाचक, स्थानवाचक, रीतिवाचक और परिमाणवाचक। कालवाचक बताया कि जैसे आज दिल्ली जाएगा, कब का उत्तर हमें प्राप्त हो रहा है। स्थानवाचक कहाँ बाहर घूम रहे हैं वो, रीतिवाचक कैसे का उत्तर मिला, पंखा कैसे चल रहा है, धीरे धीरे चल रहा है जी। परिमाणवाचक में क्या रहा है, वो कितना शर्माती है, वो थोड़ा ही शर्माती है मीरा। अब हम संबंध बोधक यानी दूसरा अव्यय की बात करेंगे।
इसका जो क्या है कि हम वाक्य के शेष भाग के साथ संबंध बतलाते हैं, कर्ता का शेष, शेष भाग के साथ संबंध बतलाते हैं, यानी मनुष्य पानी के बिना जीवित नहीं रह सकता। ऐसे समुच्चय बोधक में क्या था, ये शब्दों का, वाक्यों का जो है परस्पर जोड़ने वाले शब्द होते हैं, यानी कि राम और श्याम दोनों भाई हैं, राम और श्याम दो शब्दों को जोड़ रहे हैं, ऐसे वाक्यों को जोड़ते हैं। ऐसे विस्मयादि बोधक जिनसे हर्ष, शोक, घृणा का भाव पैदा होगा, वो आपके विस्मयादि बोधक अव्यय होंगे। वैसे निपात के लिए बताया था कि निपात क्या होते हैं कि शब्द में जोर देने के लिए आने वाला राम ही है, मोहन ने ही मुझे मारा, तो ये निपात है, यानी जो शब्दों में जोड़ दे रहे हैं। एक और टॉपिक हमने ले रखा है वाच्य को, ध्यान से समझिएगा, वॉइस बहुत आसान है, बार बार प्रश्न पूछे जाते हैं, तो हमने इसको कवर करेंगे। इसके बाद हमारा लिंग कारक वचन पर हम अपनी नेक्स्ट वीडियो लेके आएंगे, ध्यान से देखिएगा। हम हिंदी को जो है बहुत जल्दी कवर कर रहे हैं। इसके बाद उत्तराखंड की जो हमारी सीरीज जो हमने शुरू कर रखी है, फिर उसकी ओर पूरा ध्यान लगा देंगे। आगे बढ़ते हैं। देखो वाच्य क्या होता है, ये बात और बता रहा हूँ, अगर आपको कभी जब हम वीडियो देख रहे होते हो तो अगर इसकी क्वालिटी कम लगती है या अन्य वीडियो की क्वालिटी हमारी कम लगती है तो आप 720 पर उसको रखेगा, उसमें देखेगा, क्योंकि देखो जब बहुत ज़्यादा लिखना होता है तो जो हमारे शब्द होते हैं बहुत छोटे हो जाते हैं, तो एकदम कैमरे में इतने कैप्चर नहीं हो पा नहीं हो पा रहे हैं, तो ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट जब हम अपनी हमारे पास इतने संसाधन जुड़ जाएंगे तो फिर आपको स्पष्ट दिखेगा, लेकिन अभी इतने संसाधनों में ही काम चलाना है तो आप अपनी जो क्वालिटी है उसको बढ़ा के रखेगा। बार बार आप लोगों की क्वेरीज आती हैं कि स्पष्ट नहीं दिखाई दे रहा, तो उसका निदान हम बहुत जल्दी ही करेंगे, चिंता मत करेगा। आ, कुछ टेक्निकल समस्याएं हैं, उस टेक्निकल समस्या को हम दूर करने का प्रयास कर रहे हैं। बहुत जल्दी ही आपको बहुत अच्छे से ये सारी चीज़ें दिखने लग जाएंगी, लेकिन कोशिश करेगा 720 में ही आप देखिएगा। तो वाच्य क्या होते हैं, देखो वाच्य क्या होते हैं, वॉइस की बात करें, वॉइस बहुत आसान है, अगर आपने अंग्रेजी में इनको पढ़ा होगा तो मैं आपको अभी वो भी बताऊंगा। देखो वाच्य क्या होते हैं, वाच्य क्रिया का रूपांतरण है, वाच्य क्रिया का रूपांतरण है, यानी कि जिसके द्वारा पता चलता है, जिसके द्वारा क्या पता चलता है, देखो ध्यान से समझना कि वाक्य में कर्ता, कर्म या भाव में से किसकी प्रधानता है। कर्ता जो प्रधान है, कर्म जो प्रधान है या भाव जो प्रधान है, इससे हमें वाच्य का पता लगता है। कर्ता प्रधान है, कर्म प्रधान है या भाव प्रधान है। तो अब समझते हैं, यानी कि वाच्य के तीन भेद होते हैं जी, ध्यान से समझिएगा, वाच्य के तीन भेद होते हैं आपका कर्तवाच्य, कर्मवाच्य और भाववाच्य। कर्तवाच्य, कर्मवाच्य और भाववाच्य, एक एक करके समझेंगे जो इनको। देखिए कर्तवाच्य यानी एक्टिव वॉइस कहते हैं, एक्टिव वॉइस को इसको अंग्रेजी में कहते हैं एक्टिव वॉइस, आपने पढ़े होंगे, अब आपको जो है वो याद आ गई होगी। यानी कर्तवाच्य, यदि क्रिया के विधान का विषय, यदि क्रिया के विधान का विषय कर्ता है तो वाक्य, तो वाक्य क्या होगा, वो कर्तवाच्य होगा। यदि क्रिया के विधान का विषय वाक्य करता है, यदि क्रिया के विधान का विषय करता है तो वाक्य क्या होगा, वो कर्तवाच्य होगा। अब देखो इसका उदाहरण देखिए, जैसे राम ने दूध पिया, राम ने दूध पिया, तो यहाँ पर राम क्या हो गया, ये कर्तवाच्य है जी। राम क्या हो गया, राम यहाँ पर कर्तवाच्य है, क्योंकि जो क्रिया के विधान का विषय है वो क्या है यहाँ पर कर्ता है। दूध कौन पी रहा, राम पी रहा जी। दूध कौन पी रहा, वो राम पी रहा, यानी कि यहाँ पर जो कर्ता है वो मेन यानी विषय मुख्य बंदा है।
ऐसे ही मैं पुस्तक पढ़ता हूँ, पुस्तक पढ़ने वाला कौन है? मैं। तो यहाँ पर मैं क्या हो गया? यहाँ पर कर्तवाच्य हो जाएगा, तो ये ध्यान रखना जी, यानी कि यह कर्तवाच्य का उदाहरण। अभी जैसे हम इस कर्मवाच्य को पढ़ेंगे ना तो इन दोनों में आपको तुरंत अंतर पता लग जाएगा, ध्यान देखिएगा। फिर साथ में अंग्रेजी का वो वाक्य भी बताने का प्रयास करूंगा। कर्मवाच्य, कर्मवाच्य नहीं पैसिव वॉइस की बात करें। पैसिव वॉइस यदि क्रिया के विधान का विषय कर्म है, यदि क्रिया के विधान का विषय कर्म है तो वाक्य कर्मवाच्य होगा। यदि क्रिया के विधान का विषय कर्म है तो वाक्य क्या होगा? जो वाच्य होगा वो आपका कर्मवाच्य होगा। तो देखो कैसे राम के द्वारा दूध पिया गया, राम के द्वारा दूध पिया गया, यहाँ राम ने दूध पिया, यहाँ पर क्या है? यहाँ कर्म है, यानी राम के द्वारा दूध पिया गया, राम के द्वारा दूध पिया गया, यानी कि यहाँ कर्म क्या है? वो दूध पिया गया उसके द्वारा, यानी कि यहाँ कर्मवाच्य। ऐसे ही मेरे द्वारा पुस्तक पढ़ी जाती है, मेरे द्वारा पुस्तक पढ़ी जाती है। जैसे यहाँ मैं पुस्तक पढ़ता हूँ ना, मैं था, लेकिन यहाँ मेरे द्वारा पुस्तक पढ़ी जाती है, यानी कि यहाँ क्या है? यहाँ कर्मवाच्य है। देखो एक उदाहरण आपको बताता हूँ, इसको दोनों को समझना भी बहुत आसान हो जाएगा। जैसे कि आपने अंग्रेजी में देखा होगा, जैसे राम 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 ईट्स मैंगो आपने देखा होगा, राम ईट्स मैंगो, एक उदाहरण आपको बताने का प्रयास कर रहा हूँ एक्टिव वॉइस। अगर इसी को पैसिव में कर दें तो mango mango is eaten by Ram हो जाएगा, बाई राम। आपने हमने कैसे पहचाना है कि यह पैसिव वॉइस है? बाई राम, यानी के द्वारा। तो ऐसे ही कर्मवाच्य को पहचानने के लिए आप एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि के द्वारा, ठीक है, के द्वारा, के द्वारा जहाँ पर आएगा यानी उसका कर्म वहाँ पर प्रधान होगा, कर्मवाच्य। यदि क्रिया के विधान का विषय कर्म है तो वाक्य कर्मवाच्य होगा, ये आप ध्यान रखिएगा, ये ध्यान रखिएगा। यानी कि कर्मवाच्य में के द्वारा, द्वारा जो है वो करा जा रहा है उस काम को, लेकिन कर्तवाच्य में क्या था? वो खुद कर रहा है, यानी वो कर्ता कर रहा है, यानी राम ने दूध पिया, लेकिन कर्मवाच्य में के द्वारा, उसके द्वारा हो रहा है, यानी कर्म की प्रधानता हो रही है, वहां पर कर्म कर रहा है, ये कर्मवाच्य है जी। अगर इस कर्मवाच्य को आप देखोगे तो इसको आप कैसे कैसे जान सकते हो? हम ऐसा भी कह सकते हैं कि जो कर्मवाच्य है ना, जो कर्मवाच्य है वह सकर्मक क्रिया का भी उदाहरण हो सकता है। यहाँ पर तो सकर्मक और अकर्मक का स्पष्ट नहीं है, अकर्मक भी क्रिया हो सकती है और सकर्मक भी क्रिया हो सकती है, लेकिन कर्मवाच्य में आपकी सकर्मक क्रिया होगी। सकर्मक क्रिया, अब अब फिर हमारे कर्म के आधार पर आप देखिएगा कि हमने क्या बताया था आपको, एक सकर्मक क्रिया बताई थी, क्रिया के दो भेद कर्म के आधार पर, एक सकर्मक और अकर्मक। सकर्मक और अकर्मक को छानने के लिए मैंने क्या बताया था, मैंने कहा था कि आप क्रिया के आगे क्या लगा दो, आप क्रिया से आगे क्या लगा दो, अगर आपको उत्तर मिल रहा है तो आपका जो उत्तर होगा वो सकर्मक होगा, अगर आपने क्रिया के आगे क्या लगा के उत्तर नहीं मिला वह क्रिया अकर्मक होगी। तो मैंने कहा कि जो कर्मवाच्य है ये आपका सकर्मक क्रिया भी होती है। तो सकर्मक क्रिया देखो, इसको उदाहरण जानते हैं, क्रिया के आगे क्या लगाते हैं, राम, जैसे राम ने क्या पिया, राम ने यहाँ पीना क्रिया है तो पीना से पहले क्या लगा दो, राम ने क्या पिया, राम ने दूध पिया, तो यहाँ पर यह कि क्या कौन सी क्रिया होगी, सकर्मक क्रिया होगी, और सकर्मक का मतलब आपकी कर्मवाच्य होगी। इसको इस प्रकार से भी आप समझ सकते हो। या फिर मैंने आपसे कहा कि जहाँ पर आपको द्वारा, बाई, अंग्रेजी में बाई का प्रयोग होता है, वैसे यहाँ पर हिंदी में द्वारा का प्रयोग होता है, तो आपका स्पष्ट रूप से पता लग जाएगा कि यस द्वारा आ गया तो कर्मवाच्य, यस ओके।
यहाँ पर जहाँ पर द्वारा नहीं आया, यानी कि राम ने दूत दिया, यानी कि कर्ता पर ज़ोर हो रहा तो वो कर्तवाच्य होगा। यहाँ पर द्वारा, राम के द्वारा, तो द्वारा आ गया यानी कि वो कर्मवाच्य होगा। या फिर आप इसमें क्या लगा के देख लीजिएगा कि क्या लगा लीजिए, जो जो क्रिया है अगर उत्तर मिल गया तो वो भी आपका जो है कर्मवाच्य ही होगा। अब हम आगे बढ़ते हैं भाववाच्य। देखो भाववाच्य क्या होते हैं, जिस वाक्य में भाव की प्रधानता हो, जिस वाक्य में भाव की प्रधानता हो वह आपका भाववाच्य कहलाता है। अब देखो उदाहरण के द्वारा समझते हैं, मुझसे चला नहीं जाता, मुझसे पढ़ा नहीं जाता, मुझसे लिखा नहीं जाता, ये कह रहे भाव आ रहे हैं जी, आपको स्पष्ट रूप से दिख जाएगा, मुझसे चला नहीं जाता, मुझसे पढ़ा नहीं जाता, मुझसे लिखा नहीं जाता, मुझसे गाया नहीं जाता, ये हमारे भाव आ रहे हैं। तो आपका भाववाच्य का उदाहरण है जी। हमने वाच्य तीन प्रकार के पढ़े, कर्तवाच्य, कर्मवाच्य और आपका भाववाच्य। हम एक बार और बता दें, जैसे कर्मवाच्य में यहाँ पर सकर्मक क्रिया के द्वारा भी हमें पता लग रहा था, ये भी जानने की ट्रिक थी। ऐसे ही भाववाच्य में भी आप कह सकते हो कि यहाँ पर अकर्मक क्रिया होती है। अकर्मक क्रियाएं, अकर्मक क्रियाएं में जिसमें क्या का उत्तर नहीं मिलता, तो यहाँ पर जैसे मुझसे चला नहीं जाता, यहाँ पर चलना जो है, मुझ चलना जो है क्रिया हो गई, तो मुझसे क्या आ, क्या चला जाता, तो हमें कोई उत्तर नहीं मिल रहा। क्रिया से पहले क्या लगाना है, मुझसे पढ़ा नहीं जाता, पढ़ना क्रिया होगी, मुझसे क्या पढ़ा नहीं जाता, हमें कुछ नहीं आ रहा, उत्तर नहीं आ रहा। तो यानी कि हम भाववाच्य को भी कह सकते हैं अकर्मक क्रिया का उदाहरण है, और कर्मवाच्य ये आपकी सकर्मक क्रिया का उदाहरण है। ये भी आप ध्यान रखिएगा कि अगर आपको पहचानने में यहाँ पर द्वारा नहीं आया, अब यहाँ द्वारा नहीं आया तो फिर आप गड़बड़ा जाओगे, यानी कि आपने कहा कि द्वारा आया नहीं, बाई नहीं आया, कि कैसे होगा, कैसे कर्मवाच्य हम कैसे पहचानेंगे, तो आप उसमें क्या लगा के देख लीजिए, अगर आपको क्या का उत्तर मिल गया तो आपका उत्तर कर्मवाच्य होगा। अगर यहाँ पर भाववाच्य में उधर आपको पहचानेंगे, भाववाच्य तो आप देखते ही पहचान लोगे कि जिसमें कह रहा मुझसे चला नहीं जाएगा, मुझसे लिखा नहीं जाएगा, मुझसे दौड़ा नहीं जाएगा, एक भाव आ रहेगा। उसके अलावा भी अगर आपको और डीप जाना है तो आप देखिए उसमें क्या लगा दीजिए, अगर क्या का उत्तर नहीं मिल रहा है तो आपकी क्रिया वो भाववाच्य होगी। लेकिन कर, कर्तवाच्य में अकर्मक और सकर्मक ये दोनों प्रकार के होते हैं, यहाँ पर कोई वो नियम नहीं लगेगा जी, तो ध्यान दीजिएगा। तो आशा करता हूँ कि आपके द्वारा इस इन चैप्टर इन टॉपिकों को समझा होगा। हम आगे भी आप लोगों के लिए वीडियो लगातार लेके आएंगे, आप बने रहेगा हमारे चैनल में और हमारी जो सीरीज़ है उनको आप अच्छे से अध्ययन करेगा। ये जो हमारी वीडियो है आप लोगों के निश्चित तौर पर लाभदायक सिद्ध होंगे, यही हमारी आशा है और यही शुभकामनाएं हैं कि आप जल्द से जल्द आप सफल हो। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, जय भारत, जय उत्तराखंड।